क्रिकेट। क्रिकेट एक लोकप्रिय खेल है। यह खेल बड़ा ही रोचक एवं रोमांचकारी होता है। जहाँ एक और स्टेडियम में इसे देखने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ती है, वहीं दूसरी ओर टीवी पर भी इसका सीधा प्रसारण देखने वालों की कमी नहीं होती है। क्रिकेट का खेल एक विशाल मैदान में खेला जाता है। इस खेल को दो टीम खेलती है। प्रत्येक टीम में ग्यारह-ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। इसमें पहले एक टीम बल्लेबाजी करती है और दूसरी क्षेत्र रक्षण। फिर क्षेत्र रक्षण करने वाली टीम बल्लेबाजी करती है और बल्लेबाजी करने वाली टीम क्षेत्र रक्षण करती है। बल्लेबाजी करने वाली टीम के दो बल्लेबाज अपने-अपने बल्ले लेकर मैदान में आते हैं और स्टंप के सामने खड़े हो जाते हैं। क्षेत्र रक्षण करने वाली टीम के सभी खिलाड़ी मैदान के चारों तरफ़ खड़े हो जाते हैं ताकि वे गेंद को रोक सके। एक खिलाड़ी स्टंप के पीछे खड़ा हो जाता है, इसे विकेट कीपर कहते हैं। यह गेंद को पीछे जाने से रोकता है। एक खिलाड़ी बल्लेबाज को गेंद फेंकता है, इसे बॉलर या गेंदबाज कहते हैं। गेंदबाज द्वारा फेंकी गई गेंद पर बल्लेबाज अपने बल्ले से प्रहार करता है। क्षेत्र रक्षक गेंद को पकड़ने के लिए दौड़ते हैं और बल्लेबाज पिच यानी मैदान के बीचों बीच बनी खेल पट्टिका के दूसरे सिरे की ओर दौड़ते हैं। दूसरे सिरे पर पहुँचते ही गेंद पर प्रहार करने वाले बल्लेबाज को एक रन मिल जाता है। यदि बल्लेबाज पिच के बीच में ही हो और क्षेत्र रक्षक गेंद को उठाकर स्टंप में मार दे तो बल्लेबाज रन आउट हो जाता है और मैदान से बाहर चला जाता है। उसके स्थान पर दूसरा बल्लेबाज खेलने आता है। यदि बल्लेबाज द्वारा मारी गई गेंद लुढ़कती हुई सीमा रेखा से बाहर चली जाती है तो बल्लेबाज को चार रन मिल जाते हैं। इसे चौका कहते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि गेंद बिना ज़मीन को छुए सीमा रेखा से बाहर जाकर गिरती है, तब बल्लेबाज को छह रन मिलते हैं। इसे छक्का कहते हैं। यदि गेंद बल्ले से लगकर उछल जाए और धरती पर गिरने से पहले ही कोई क्षेत्र रक्षक उसे लपक ले तो बल्लेबाज कैच आउट हो जाता है। यदि बल्लेबाज का पैर स्टंप के सामने है और गेंद उसके पैर पर घुटनों से नीचे आकर लगे तो वह आउट घोषित किया जाता है। इसे लेग बिफोर विकेट कहते हैं। यदि गेंद सीधे ही स्टंप से जाकर टकराए और स्टंप से ऊपर रखी हुई गिल्लियाँ गिर जाएँ तो भी खिलाड़ी आउट हो जाता है। यदि बल्लेबाज गेंद को मारने के लिए आगे निकल जाए, पर गेंद बल्ले पर न आकर विकेट कीपर के हाथों में चली जाए और वह बल्लेबाज को अपनी जगह यानी क्रीज में लौटने से पूर्व उसे स्टंप पर मार दे तो भी बल्लेबाज आउट हो जाता है। इसे स्टंप आउट कहते हैं।
इस तरह जब बल्लेबाजी करने वाली टीम के सभी खिलाड़ी आउट हो जाते हैं तो पूरी टीम आउट घोषित की जाती है। उसके बाद क्षेत्र रक्षण करने वाली टीम बल्लेबाजी करती है और बल्लेबाजी टीम द्वारा बनाए गए रनों का पीछा करती है। दोनों टीमों में से जिस टीम के रन सर्वाधिक होते हैं, वही विजयी टीम होती है।